Hi guys, myself R K Maurya, welcome to my YouTube channel Educate India Online. Guys, आज हम लोग पढ़ेंगे मौलिक अधिकार के बारे में और हम लोग ये भी देखेंगे कि कौन से अनुच्छेद में कौन से मौलिक अधिकार की बातें की गई है। मौलिक अधिकारों के सभी अनुच्छेद भी हम लोग देखेंगे। तो आइए गाइस, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं मौलिक अधिकार के बारे में। तो ये रहा आपका मौलिक अधिकार के मौलिक अधिकार का पेज। और मौलिक अधिकार के बारे में डिटेल में जानने से पहले हम ये देखते हैं कि मौलिक अधिकार है क्या। आइए देखते हैं। संविधान द्वारा जनता को प्रदत्त अधिकार को ही मौलिक अधिकार कहते हैं, यानी कि संविधान ने जो अधिकार जनता को दी है उसी अधिकार को हम लोग मौलिक अधिकार के नाम से जानते हैं। इसका वर्णन भाग तीन के अनुच्छेद बारह से लेके अनुच्छेद पैंतीस तक है और इसे अमेरिका के संविधान से लिया गया है, यानी कि मौलिक अधिकार जो है वो अमेरिका के संविधान से लिया गया है। भाग तीन अर्थात मौलिक अधिकार को मैग्ना कार्टा के नाम से भी जानते हैं। मैग्ना कार्टा के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं क्या है मैग्ना कार्टा। ब्रिटेन से अवधारणा, यानी कि मैग्ना कार्टा की जो अवधारणा है वो ब्रिटेन से है, जिसमें राजशाहियों ने मजदूरों को कुछ अधिकार दिए थे जिसे मैग्ना कार्टा कहा जाता है। प्रारंभ में सात मौलिक अधिकार थे, सेवन मौलिक अधिकार थे। संपत्ति के अधिकार को अनुच्छेद तीन सौ ए कानून के चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में हटा दिया गया। अतः अब छह मौलिक अधिकार हैं। आइए देखते हैं वो छह मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं। जो फर्स्ट है वो समता, यानी कि समानता का अधिकार जो है वो पहला मौलिक अधिकार है, जिसका वर्णन अनुच्छेद भाग तीन के अनुच्छेद चौदह से लेके अनुच्छेद अठारह तक इसका वर्णन किया गया है। जो सेकंड है स्वतंत्रता का अधिकार, जिसका वर्णन भाग तीन के अनुच्छेद उन्नीस से लेके अनुच्छेद बाईस तक वर्णन किया गया है। और थर्ड है शोषण के विरुद्ध अधिकार, जिसका वर्णन भाग तीन के अनुच्छेद तेईस से लेके अनुच्छेद चौबीस तक इसका वर्णन किया गया है। जो चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। अब धार्मिक स्वतंत्रता अधिकार का जो वर्णन है वो भाग तीन के, याद रखिए सारा का सारा भाग तीन में ही है, बस अनुच्छेद वाइज अलग-अलग है। तो जो धार्मिक स्वतंत्रता का जो अधिकार है वो अनुच्छेद भाग तीन के अनुच्छेद पच्चीस से लेके अनुच्छेद अट्ठाईस तक इसका वर्णन किया गया है। जो पांचवा है वो संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार, जिसका वर्णन भाग तीन के अनुच्छेद उनतीस से लेके अनुच्छेद पचास तक किया गया है। और जो अंतिम है यानी कि छठवां जो है वो संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जिसका वर्णन भाग तीन के अनुच्छेद बत्तीस में किया गया है। तो जैसा कि हम लोगों ने ऊपर ही पढ़ा कि पहले जो मौलिक अधिकार थे वो सेवन थे, जो सातवां था वो आपका संपत्ति का अधिकार था। अगर गाइज अगर आप ही लोग सोचिए कि अगर संपत्ति का अधिकार अगर मौलिक अधिकार किया, मौलिक अधिकार अगर कर दिया जाए तब तो जितने भी उद्योगपति है वो भारत देश को ही पूरा खरीद लेंगे, हर, हर जो जमीन सब खरीद लेंगे, सब बिजनेस इंडस्ट्री सब लोग खरीद लेंगे, क्योंकि वो बोलेंगे कि संपत्ति क्या है, अपना अधिकार है। तो इस पे अंकुश लगाने के लिए जो ही ये जो संपत्ति का अधिकार है वो खत्म कर दिया गया है। अब आइए हम लोग डिटेल में देखेंगे जो छह मौलिक अधिकार है, छहों मौलिक अधिकार के बारे में हम लोग डिटेल में देखेंगे कि जैसे आपका ये समानता का अधिकार है अनुच्छेद चौदह से लेकर अनुच्छेद अठारह तक है, तो अनुच्छेद चौदह में क्या है, अनुच्छेद पंद्रह में क्या है, अनुच्छेद सोलह में क्या है, अनुच्छेद सत्रह में क्या है और अनुच्छेद अठारह में क्या है, वो बिल्कुल हम लोग डिटेल में देखेंगे। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं प्रथम से। प्रथम जो है आपका समता का अधिकार मतलब समानता का अधिकार, जिसके बारे में हम लोग देखा था क्या कि जो अनुच्छेद चौदह से लेकर अनुच्छेद अठारह तक उसका वर्णन किया गया है। तो अब हम लोग देखेंगे कि अनुच्छेद जो चौदह से लेकर अनुच्छेद अठारह तक में क्या-क्या दिया गया है। तो अनुच्छेद चौदह देखते हैं, इसमें क्या है कि अनुच्छेद जो चौदह में है वो ये है, अनुच्छेद भाग तीन का अनुच्छेद चौदह ये कहता है कि विधि के समक्ष समानता है, यानी कि कानून के सामने जितने भी लोग आएँगे सबको समान रूप से ट्रीट किया जाएगा। ये नहीं कि एक गरीब आदमी है तो उसको कानून अल-, अलग नज़र से देखेगा और कोई बड़ा उद्योगपति आ गया तो उसको अलग नज़र से देखेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। कानून के सामने हर एक इंसान समानता की नज़र से देखा जाएगा। और जो अनुच्छेद पंद्रह है, अनुच्छेद पंद्रह ये कहता है कि धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान आदि पर जो विभेद है तो ऐसा कोई विभेद नहीं है, इस दृष्टि से भी सबको समानता की नज़र से देखा जाएगा। अब ये नहीं कि कोई हिंदू है तो उसको अलग नज़र से देखा जाए, कानून उसको अलग रूल चलाए, और जो मुस्लिम है उसको अलग रूल चलाए, या फिर स्त्री है तो अलग रूल, पुरुष है तो अलग रूल, ऐसा ये सब अनुच्छेद चौदह बोलता है कि सबके लिए समान रहेगा। हम धर्म, जाति, लिंग या फिर जन्म स्थान के आधार पर हम किसी को भी कोई अलग से ज़्यादा सुविधा नहीं देंगे। सबके लिए समान सुविधा, सबके लिए समान सजा और सबके लिए समान व्यवस्था। और अनुच्छेद 16 है लोक नियोजन में, यानी कि जो सरकारी नौकरी में अवसर की समानता, यानी कि सरकारी नौकरी है तो हम ये नहीं बोल सकते किसी विशेष वर्ग को, को उनको हम पहले रखेंगे, इनको बाद में रखेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अब जैसा दोस्त के आप लोग देखते हैं कि ओबीसी को जो 27% या फिर एससी एसटी को जो 23% को जो सुविधा दी जाती है, तो आप ये बोलेंगे कि समानता कहाँ पे रही। समानता का मतलब ये है कि जनरल को तो ज़्यादा नंबर लाने होते हैं, ओबीसी को कम नंबर लाने होते हैं, तो उनको जो कोटा है, तो ये जो डिफरेंसेस है, ये डिफरेंसेस भी संविधान ने ही दिया है। हम इसको देखते हुए जो है लोगों की समानता को हम दृष्टिगत करेंगे, क्योंकि एस सी एस टी चाहे ओबीसी हो, तो इसको जो कंसेशन दिया गया वो संविधान ने ही दिया है और संविधान के ही हिसाब से न्यायपालिका को चलना होता है। अस्पृश्यता का अंत। अब समानता का अधिकार ये कहता है कि पहले लोग जो हरिजन थे उनको दरवाजे पे बैठना या फिर उनको छीना छूना जो है, ये लोग मानते थे कि अशुद्ध हो गए, तो उसकी भी इसी अधिकार के समानता के अधिकार के चलते इसका भी समापन हो चुका है। उपाधियों का अंत, और जो उपाधियों का अंत कर दिया गया है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, जो सेकंड है वो स्वतंत्रता का अधिकार है। और स्वतंत्रता का अधिकार जो है अनुच्छेद 19 से लेकर उन्नीस सौ, ये अनुच्छेद 19 से लेकर अनुच्छेद 22 तक है। तब हम लोग पूरा देखेंगे 19, 20, 21, 22। तो अनुच्छेद 19 क्या बोलता है, जो भाग 3 का जो अनुच्छेद 19 है उसके अनुसार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है। अब अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से क्या मतलब है कि बोलने की स्वतंत्रता, हम बोल सकते हैं, शांतिपूर्ण रूप से एकत्रित होने की स्वतंत्रता, सभा समूह बनाने की स्वतंत्रता, भारत में आवागमन की स्वतंत्रता, भारत में किसी भी राज्य में निवास की स्वतंत्रता, भारत में कहीं भी आजीविका उपार्जन के लिए कोई भी नागरिक जा सकता है। कोई उत्तर प्रदेश का है वो दिल्ली भी अपना जीविकोपार्जन के लिए जा सकता है, मुंबई भी जा सकता है, इसके लिए किसी भी तरह का नागरिक के ऊपर कोई भी रोक नहीं है। अब अनुच्छेद 20 में क्या है कि अपराध के दोष सिद्धि, अपराध के दो सिद्धि में जो भाग तीन का अनुच्छेद बीस के अंतर्गत आता है उसमें क्या है, आइए हम देखते हैं कि जिसमें अपराधी अपराध करता है सजा उसके अनुसार तथा उस समय के अनुसार, यानी कि एक नागरिक जैसा अपराध करता है उसको उस अपराध कानून में जो वर्णित है, जो सजा जो है सजा का वर्णन किया गया है उस अपराध के लिए, वही सजा सिर्फ दी जा सकती है, और वो भी उस समय के अनुसार, यानी कि उसकी क्राइम करने की स्थिति क्या थी उसके हिसाब से नागरिक को सजा दी जानी चाहिए। अब जैसे क्राइम तो बहुत सारे लोग करते हैं, जैसे कोई किसी का मर्डर कर देता है, लेकिन अगर आत्मरक्षा में अगर वो अगर मर्डर कर देता है किसी का खुद को बचाने में, उसको पता है कि अगर मैं इसको नहीं मारूँगा तो ये मुझे जान से मार देगा, तो ये कंडीशन भी देखे जाते हैं। जो सेकेंड, खुद के विरुद्ध गवाही देने हेतु बाध्य न हो, यानी कि खुद के विरुद्ध जो है गवाही देने के लिए कोई उसको ऊपरी ऊपर से बाध्य नहीं किया जा सकता। एक अपराध की एक बार ही सजा, यानी कि कोई नागरिक अगर अपराध कोई करता है तो उस अपराध के लिए सिर्फ एक बार सजा देनी चाहिए, ये नहीं कि एक अपराध के लिए उसको बार-बार सजा दी जाए। अनुच्छेद 21 भाग तीन का अनुच्छेद 21 ये बोलता है कि प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता, यानी कि जीवन का जो अधिकार है वो जीवित रहने का अधिकार भी क्या है, मौलिक अधिकार है। निजता का मौलिक अधिकार, कोई भी नागरिक अपने निजता का भी, निजता भी उसका मौलिक अधिकार है। विदेश घूमना भी मौलिक अधिकार है। ये किसके अनुसार? ये भाग तीन अनुच्छेद 21 के अंतर्गत। अब अनुच्छेद 21 ए क्या बोलता है कि छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा जो है 2002 में जोड़ा गया। अनुच्छेद 21 ए को छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा 2002 में जोड़ा गया, जिसके अंतर्गत 6 से 14 वर्ष के बच्चों को शिक्षा का अधिकार, यानी कि जो 6 से 14 वर्ष तक के जो बच्चे हैं उनको उनका ये मौलिक अधिकार है कि गवर्नमेंट से जो है वो 6 से 14 साल तक रहते हुए वो गवर्नमेंट से शिक्षा प्राप्त करने की आशा कर सकते हैं। अब उनका मौलिक अधिकार तो इतना उसमें बढ़ गया है कि अब बच्चों को जो शूज़ भी दिया जाता है, स्कूल में खाना भी दिया जाता है, यहाँ तक कि ड्रेस के साथ साथ जो कापी किताबें पढ़ाई लिखाई का है वो भी दिया जाता है। इसका सिर्फ और सिर्फ रीज़न यही है तो उस बच्चे का ये मौलिक अधिकार है कि वो छः से चौदह साल का अगर है तो वो विद्यालय में, किसी भी विद्यालय में जाके वो गवर्नमेंट विद्यालय में शिक्षा ग्रहण कर सकता है और उसके लिए सारी व्यवस्था गवर्नमेंट करेगी। इसका अब अब जो है चौदह वर्ष से जो बच्चे हैं उनके लिए गवर्नमेंट ये व्यवस्था नहीं करती है। क्यों? क्योंकि उसके बाद ये विद्यार्थी का मौलिक अधिकार नहीं है। लेकिन छः से चौदह वर्ष तक का कोई अगर बच्चा है तो उसका ये मौलिक अधिकार है कि उसको सारी सुविधाएँ गवर्नमेंट से मिल सके, किसके लिए? पढ़ाई करने के लिए। अब भाग तीन का अनुच्छेद बाईस ये बोलता है कि गिरफ्तारी के संरक्षण, गिरफ्तारी के संरक्षण से संबंधित क्या क्या बातें आइए देख लेते हैं कि कारण पूछने का अधिकार, अगर आपको कोई गिरफ्तार करता है, पुलिस अगर गिरफ्तार करती है तो आपका ये मौलिक अधिकार है कि आप उससे ये पूछें कि उसको क्यों गिरफ्तार किया जा रहा है। और दूसरी जो ये चीज़ है कि 24 घंटे के अंदर न्यायपालिका, यानी कि अगर पुलिस अगर आपको गिरफ्तार अगर करती है, अगर गिरफ्तार अगर पुलिस अगर करती है तो वो पुलिस को 24 घंटे के सामने, 24 घंटे के अंदर न्यायपालिका के सामने उपस्थित करना होगा। ये नहीं कि दो दिन चार दिन तक वो आपको जेल में ही रखे रहे। जो थर्ड ये है मनपसंद कानूनी सलाह ले सकता है, यानी कि अगर सचमुच में अगर कोई नागरिक अगर फंस गया है कानूनी पेच में तो उस आदमी का, उस नागरिक का ये मौलिक अधिकार है कि वह मनपसंद इंसान से, मनपसंद वकील से वो कानूनी सलाह ले सकता है। जो थर्ड है शोषण के विरुद्ध अधिकार, जैसा कि मैंने बताया था कि इसका भाग तीन के अनुच्छेद तेईस से लेकर अनुच्छेद चौबीस तक इसके बारे में विवरण दिया गया है। तो अनुच्छेद तेईस क्या बोलता है, आइए देखते हैं। अनुच्छेद तेईस ये बोलता है कि मानव व्यापार करना, बालाश्रम करना, बंधुआ मजदूरी करना, ये क्या है, अवैध है। यानी कि इस मामले में हम नागरिक के मौलिक अधिकार का हनन नहीं कर सकते। मानव व्यापार मतलब एक इंसान को, किसी इंसान को बेचना खरीदना, बालाश्रम करना मतलब कि अगर चौदह साल तक कोई अगर बालक है तो उससे मजदूरी करवाना ये क्या है, क्राइम है, अपराध है। बंधुआ मजदूरी कराना कि मजदूरी तो बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं कि पर डे उनको सैलरी मिलती है, उसकी पर डे जो मजदूरी रहता है वो मिलता है। लेकिन ये हम नहीं कर सकते हैं कि हम उसको सिर्फ खाना पे जो ही रख के ज़बरदस्ती काम कराएँ और उसको वहाँ से जाने न दें। अब अनुच्छेद 24 ये बोलता है, भाग तीन का अनुच्छेद 24 ये कहता है कि 14 वर्ष से कम बालकों को कारखाने में काम कराना क्या है, क्राइम है। यानी कि ये बच्चे का मौलिक अधिकार का हनन है। अगर बच्चा 14 साल का अगर है और उससे 14 साल या 14 साल से कम का है, अगर हम उससे कहीं कारखाने में या फिर कहीं पे भी काम करवाते हैं तो ये उस बच्चे का मौलिक अधिकार का हनन है।
अब चौथा क्या है, आपको पता है कि टोटल छह मौलिक अधिकार हैं, लेकिन हम लोग किसके बारे में पढ़ रहे हैं, हैं जो चौथे मौलिक अधिकार के बारे में। और चौथा मौलिक मौलिक अधिकार जो है ये है कि धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 25 से लेकर अनुच्छेद अट्ठाईस, अट्ठाईस तक है। आइए इसके बारे में देखते हैं। अनुच्छेद 25 क्या कहता है कि किसी भी धर्म के मानने, आचरण, प्रचार में किसी भी नागरिक में बाधा नहीं पहुंचानी चाहिए। यानी कि किसी, वो किसी भी धर्म को मान सकता है, किसी भी धर्म को अपना सकता है अपनी मर्जी से, वैसा आचरण कर सकता है धर्म के अनुसार, वो अपने धर्म का प्रचार प्रसार कर सकता है, उसको रोका नहीं जा सकता। अनुच्छेद 26 ये बोलता है कि धार्मिक प्रबंधन की प्रक्रिया, धार्मिक प्रबंधन जो होता है, बहुत सारे प्रोग्राम किए जाते हैं किसी धर्म के अंतर्गत, तो उस पर भी रोक नहीं लगाया जा सकता। और अनुच्छेद 27 ये बोलता है कि धार्मिक संपोषित, मतलब कि किसी भी धर्म से को वो काफ़ी देख रेख कर सकता है, उसको उस प्रथा को आगे बढ़ा सकता है। अनुच्छेद 28 ये बोलता है कि धार्मिक शिक्षा उपासना में, में उपस्थित होने की स्वतंत्रता, यानी कि जो धार्मिक शिक्षा है, यानी कि उस धर्म, किसी भी, आपको पता है कि किसी भी धर्म को चलाने के लिए कुछ रूल्स होते हैं, कुछ कानून होते हैं, उनके पर्सनल कानून होते हैं, तो उस शिक्षा का वो विस्तार कर सकते हैं। कोई जैसे उपासना करना हुआ, उपासना जो कि बहुत सारे लोग साथ में इकट्ठा होके प्रो-, धार्मिक प्रोग्राम करते हैं, तो उसमें उपस्थित होने की स्वतंत्रता है। अब देखते हैं कि आपका पांचवा मौलिक अधिकार जो है संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 29 से लेकर अनुच्छेद 30 तक है, और ये अधिकार केवल और केवल अल्पसंख्यकों के लिए है। अब अल्पसंख्यक क्या होते हैं कि भारत देश में कुछ समुदाय ऐसे हैं जिनकी संख्या बहुत कम है, तो उनको हम लोग अल्पसंख्यकों, अल्पसंख्यक कहते हैं। जैसे कि मुस्लिम लोग भी अल्पसंख्यक में ही आते हैं, क्योंकि जितनी जनसंख्या है भारत की, उस जनसंख्या को देखते हुए इन लोगों की संख्या काफ़ी कम है। अब अनुच्छेद 29 ये कहता है कि अल्पसंख्यकों के हित का संरक्षण, आगे अल्प जो संख्या है उनकी समझ, उनकी जो है, अ, नंबर कम है, तो अब जिस कम्युनिटी की ज़्यादा नंबर है वो उसके ऊपर आक्रमण करके आक्रमण भी कर सकता है या फिर उन लोगों को काफ़ी परेशान कर सकता है, तो उनकी जो अल्पसंख्यक है उनको हितों का संरक्षण भी क्या है, एक उनका मौलिक अधिकार है कि वो सरकार से वो अपने कम्युनिटी की रक्षा के लिए एज अ मौलिक अधिकार सोच सकते हैं। अनुच्छेद 30 ये कहता है कि अल्पसंख्यकों के शिक्षा संरक्षण, अपना संस्कृति बचाने हेतु, आप लोग देखते होंगे कि अभी जो संस्कृति, यानी कि कुछ कम, हर एक जैसे हिंदू की संस्कृति कुछ अलग होती है, मुस्लिम की संस्कृति अलग होती है, ईसाई की संस्कृति अलग होती है और पंजाबी लोग का संस्कृति अलग होता है। तो वो लोग अपने संस्कृति को बचाना भी क्या समझते हैं, अपना मौलिक अधिकार समझते हैं। जो लास्ट है, जो छठा है आपका मौलिक अधिकार, वो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि अनुच्छेद 32 भाग तीन का अनुच्छेद 32 में इसका वर्णन किया गया है। अब अनुच्छेद 32 क्या कहता है, आइए देखते हैं कि अगर अन्य पाँच मौलिक अधिकार का कोई छीनने का प्रयास करता है तो उसके विरुद्ध कोर्ट में अपील यानी कि याचिका कर सकते हैं। यानी कि जो पाँच मौलिक अधिकार है, अगर वो आपका मौलिक अधिकार है वो आपसे कोई छीन नहीं सकता। अगर कोई भी छीनने का अगर प्रयास करता है तो आप पुलिस चौकी में जाके आप कंप्लेन कर सकते हैं। और कुछ तथ्य हैं इन्हीं के बारे में, तो आइए देखते हैं कि इसी मौलिक अधिकार को अंबेडकर ने संविधान की आत्मा बताया है। किसको? यानी कि संवैधानिक उपचारों का जो अधिकार है इसी को जो है मौलिक अधिकार, इसी मौलिक अधिकार को अंबेडकर जी ने संविधान की आत्मा बताया है। और नेक्स्ट है मौलिक अधिकार संरक्षण है, इसका हाई कोर्ट तथा सुप्रीम कोर्ट द्वारा रिट जारी करना। रिट देखते हैं कि रिट क्या हो, रिट होता क्या है गाइस, कि अगर जैसे कोई कोर्ट में अगर कोई जाके कंप्लेन करता है या कोई केस कंप्लेन करता है तो वो जो कंप्लेन ही है तो जब अपडेट हो जाती है कोर्ट में तो एक रिट नंबर आता है, जो कि रिट नंबर क्या शो करता है कि ये इस आदमी का कंप्लेन है। तो रिट पाँच प्रकार का होता है, जिसका अनुच्छेद बत्तीस में जो है वो सुप्रीम कोर्ट के लिए तय किया गया है और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस में हाई कोर्ट के लिए तय किया गया है। और जो पाँच तरह का जो है रिट देख सकते हैं कैसा क्या है कि एक बंदी प्रत्यक्षीकरण है, फर्स्ट जो है बंदी प्रत्यक्षीकरण है, ये इसके अनुसार जो है 24 घंटे में मजिस्ट्रेट के सामने पेशी, यानी कि जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो जज होता है वो मजिस्ट्रेट होता है। तो आ, किसी भी नागरिक को अगर पुलिस चौकी में बंद कर दिया जाता है तो बंद करने की जैसे ही 24 घंटा होता है तो उस 24 घंटे के अंदर अंदर जो है उस नागरिक को मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। परमादेश क्या होता है, जिसको आदेश के भी नाम से जानते हैं, यानी सरकारी अधिकारियों को कर्तव्य के पालन हेतु, यानी कि जो आदेश क्या रहता है कि जो सरकारी अधिकारी रहते हैं उनको जो आदेश दी जाती है उनको कर्तव्य का पालन करने हेतु वही परमादेश होता है। प्रतिषेध यानी कि रोक क्या होता है कि ऊपरी न्यायालय निचली न्यायालय को बताता है कि यह आपके अधिकार क्षेत्र में से बाहर है। प्रतिषेध क्या होता है कि जैसे अगर आप हाई कोर्ट में अगर आप कोई केस अगर लड़ रहे हैं तो अगर आपको लगता है कि या फिर कानून के हिसाब से ये कंफर्म रहता है कि हाई कोर्ट को कौन-कौन से केसेस देख सकती है, किस लेवल के केसेस देख, देख सकती है, तो अगर वो अपने से उनके अंतर्गत अगर नहीं वो केस आती है, उनके अधिकार क्षेत्र में ये केस नहीं आती है, तो सुप्रीम कोर्ट बोल सकती है कि आप इस केस पे सुनवाई नहीं करेंगे क्योंकि ये आपके अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है। अब उत्प्रेषण क्या होता है कि लंबित मुकदमा जो है ये सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट से मंगवा सकता है। अगर कोई केस है बहुत कई सालों तक अगर चलता है हाई कोर्ट में, अगर फैसला जल्दी अगर वो नहीं देते हैं तो अगर सुप्रीम कोर्ट को ऐसा फील होता है कि ये काफ़ी टाइम से है, ये फाइनल डिसीजन नहीं दे पाते हैं, तो हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट वो केस अपने पास मंगवा सकती है और अपने यहाँ सुनवाई करके फैसला दे सकती है। इसको हम लोग उत्प्रेषण के नाम से जानते हैं। अधिकार पृच्छ लेख, अधिकार पृच्छ लेख क्या होता है कि सार्वजनिक पद पर बैठा अधिकारी की योग्यता परीक्षण, यानी कि जो सार्वजनिक क्षेत्र है आपका, जैसे आईएएस वो जो पीसीएस हैं या फिर जो भी गवर्नमेंट जॉब रहते हैं, जो अधिकारी रहते हैं, तो उनकी योग्यता का परीक्षण ही जो एक परीक्षण करने का जो प्रोसेस है क्या है, अधिकार पृच्छा लेख कहलाता है। अब ये सब तो था संविधान में जो है कानून जो हम लोग पढ़े अभी, जो संविधान में वो सब कानून थे, लेकिन कुछ ऐसे कानून है जो कि बाद में संसद द्वारा बनाया गया है, जैसे कि अनुच्छेद 33, अनुच्छेद 34, अनुच्छेद 35। अब अनुच्छेद 33 में क्या है, सेना सशस्त्र खुफिया विभाग का जो डिस्क्रिप्शन है इनके बारे में अनुच्छेद 33 में ब-, में बताया गया है। और मार्शल लॉ, सैन्य कानून, जो कि अक्सर पाकिस्तान में हो जाता है कि राष्ट्रपति को हटाकर हटाकर जो है वहाँ का जो सेना अध्यक्ष रहता है वहीं पाकिस्तान पे शासन करने लगता है। ऐसे एक दो कई केसेस हुए हैं, तो इसका डिस्क्रिप्शन अनुच्छेद 34 में दिया गया है। अब अनुच्छेद 35 में क्या है कि संसद को पावर है कि मौलिक अधिकार संबंधी कानून बनाना, यानी कि ये संसद को अधिकार है कि वो जो छह मौलिक अधिकार है, संसद को अधिकार है कि उसको 5 कर सकता है, उसको 7 कर सकता है। ये किसका अधिकार है? ये संसद का अधिकार है। अब अनुच्छेद तीन सौ बावन क्या बोलता है कि राष्ट्रीय आपातकाल जो लगता है भारत में या फिर किसी भी देश में, तो हम लोग अपने ही देश के बारे में खैर पढ़ रहे हैं, तो जो अपने देश में जो राष्ट्रीय आपातकाल जो लगता है वो अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत लगता है, जैसा कि इंदिरा गांधी ने अपने शासनकाल में लगाया था। तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल के लागू होने पर अनुच्छेद 20 व 21 के मौलिक अधिकारों को छोड़कर बाकी सब अधिकार निरस्त किया जा सकता है। यानी कि अगर आपात अभी जो हम लोग मौलिक अधिकार बात किए, ये नॉर्मल कंडीशन का था, लेकिन अगर यहीं अपने भारत देश में अगर आपातकाल अगर तीन सौ अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार जो है अगर आप ये लग जाता है अगर आपातकाल, तो अनुच्छेद तीन सौ बावन के अनुसार जो है के हिसाब से जो अनुच्छेद 20 व जो अनुच्छेद 21 के जो मौलिक अधिकार है वो स्वतः समाप्त, ये स्वतः जो है इन्हें छोड़कर बाकी जितने भी मौलिक अधिकार के सब के सब उस समय के लिए आपातकाल जितना भी समय तक चले उस समय तक ये अधिकार निरस्त हो जाता है अपने आप। अब कुछ और तथ्य देखते हैं कि विदेशी नागरिकों को प्राप्त मौलिक अधिकार और प्लस भारतीयों को प्राप्त मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं वो देखते हैं कि अनुच्छेद 14, जिसके बारे में हम लोग पूरा पढ़ चुके हैं कि अनुच्छेद 14 में क्या मौलिक अधिकार है, अनुच्छेद 20 में क्या, सबके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। तो आइए देखते हैं कि विदेशी नागरिकों को प्राप्त मौलिक अधिकार और प्लस भारतीयों को प्राप्त मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं। तो वो अनुच्छेद 14 है, अनुच्छेद 20 है, अनुच्छेद 21, इक्कीस ए जैसा कि ये बाद में बनाया गया संसद के द्वारा। अब अनुच्छेद 23 से लेकर 24 तक, अनुच्छेद 25 से लेकर अनुच्छेद 28 तक केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त मौलिक अधिकार, ये जो है ये विदेशी नागरिकों को अधिकार प्राप्त था। कौन-कौन भारतीयों, ये जो है तो और ये सब जो अनुच्छेद 14, 20, 21 से 23, 24, 25, 28, अब केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त मौलिक अधिकार कौन-कौन सा है वो अनुच्छेद 15, अनुच्छेद 16, उन्नीस सौ उन, ये अनुच्छेद 19, अनुच्छेद 29 और अनुच्छेद 30 में जो है जो जो वर्णन दिया गया है यह भारतीय नागरिकों नागरिकों के लिए प्राप्त मौलिक अधिकार है। तो गाइज ये था अपना मौलिक अधिकार। और जैसा कि मैंने आपको हर एक अनुच्छेद के बता मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं और कौन से भाग में कौन से अनुच्छेद में क्या मौलिक अधिकार वर्णन किया गया है इसके बारे में मैंने डिस्क्राइब किया। अब आशा है कि मौलिक अधिकार से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपका एग्जाम्स में नहीं छूटेंगे। और वन मोर थिंग गाइस कि अगर आप इस चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि फ्यूचर में अगर कभी वीडियो अपलोड करूँ तो वो वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो guys thank you, thank you very much.